रमज़ान आने वाला है और ये चटनी बहुत ही काम आती है, जो हम वन मंथ के लिए फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए हम इसकी रेसिपी देखते हैं। यहाँ मैंने चौदह से अठारह खजूर ले लिया है। यहाँ पर है इमली का पानी और यह है ज़ीरा और बड़ी शोप का पाउडर जो पहले मैंने भून लिया था अच्छे से और फिर उसे ग्राइंड कर दिया था। हाफ़ कप ऑफ़ जैगरी। अब हम क्या करेंगे, हमारे पास जो डेट्स है उनकी सीड्स निकाल लेंगे और उसे अच्छे से वॉश कर देंगे। वॉश करने के बाद हम इसे बाइट साइज़ पीसेस में कट करेंगे और फिर हम, हमें इन खजूरों को आधा घंटा सोक करना है। अगर आपके पास टाइम नहीं हो तो आप इसे गर्म पानी में पाँच मिनट सोक कर सकते हो। पानी जैसे ही ठंडा हो जाएगा तो आप इसे ग्राइंड कर दीजिए। ये ग्राइंड करने के बाद यहाँ पर मैं सोक करने के लिए रख रही हूँ। जब ये हो जाएगा तो फिर मैं इसे ग्राइंड कर दूँगी। ग्राइंड करने के बाद हम इसे एक बर्तन में निकालेंगे जिसमें हम चटनी को कुक करने वाले हैं। अब इसमें मैं बाकी की चीज़ों को ऐड करूँगी, जैसे यहाँ पर मैं गुड़ ऐड कर रही हूँ या जैगरी। फिर जो हमने ज़ीरा और बड़ी शुभ का पाउडर बनाया था रोस्ट करके, वो डाल रही हूँ। इमली का पानी, ये इमली काफ़ी खट्टी थी, इसलिए मैंने इसे थोड़ा रनी टेक्सचर में बनाया था। और फिर इसमें हम डालेंगे Kashmiri lal mirch और Red Chilli powder. Kashmiri lal mirch बेसिकली कलर के लिए है और Red Chilli powder तीखापन के लिए है। फिर सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है यहाँ पर Salt या जिंजर पाउडर और फिर यहाँ पर है ब्लैक Black salt और Salt. Black salt बहुत अच्छा टेस्ट ऐड करता है हमारी चटनी में तो इसे हम ऐड कर देंगे और फिर सारी चीज़ों को अच्छे से स्पून से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर उस स्पून से मिक्स करने के बाद हमें इसमें पानी डालना है। याद रखिए, हमें इसमें बहुत ही ज़्यादा पानी नहीं डालना है, वरना हमारी चटनी बहुत ही रनी कंसिस्टेंसी हो, की हो जाएगी। इसलिए हम इसमें 300 हंड्रेड एमएल पानी डाल रहे हैं, ताकि अगर हमें लगेगा ज़्यादा थिक हो गई है तो हम बाद में पानी ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर हम पहले ही बहुत ही से रनी टेक्सचर का बनाएँगे तो फिर उसमें इतना मज़ा नहीं आता है। और लीजिए टेन मिनट्स कुक करने के बाद हमारी चटनी रेडी है।